नमस्कार दोस्तों, Siyasat ka Khel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में समाजवादी पार्टी के लोकप्रिय विधायक पिंकी यादव के बारे में आप सभी को बताएंगे। 25 मार्च 1981 को दिल्ली में पिंकी यादव का जन्म हुआ। पिंकी यादव के पिता का नाम वीरेंद्र पाल सिंह यादव है। पिंकी यादव ने तीर्थंकर महावीर यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। पिंकी यादव ने बीएड एलएलबी की पढ़ाई की है। पिंकी यादव उत्तर प्रदेश संभल जिले के बड़े नेता पूर्व मंत्री विजेंद्र पाल सिंह यादव की पुत्री हैं। पिंकी यादव यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की रिश्तेदार बताई जाती हैं। पिंकी यादव के पति का नाम प्रमोद यादव है। आपको बता दें कि 2012 यूपी विधानसभा चुनाव में पिंकी यादव पहली बार राजनीति में उतरी। पिंकी यादव संभल जिले की असमोली विधानसभा से चुनाव में उतरी और वह समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर चुनाव में विधायक बनकर विधानसभा पहुंची। विधायक पिंकी यादव दबंग नेता के तौर पर जानी जाती हैं। संभल में उनकी बड़ी तूती बोलती है और उनकी बड़ी लोकप्रियता है। पिंकी यादव संभल जिले की बड़ी नेता मानी जाती हैं। जिले में इनका बड़ा दबदबा कायम है और यह काफ़ी लोकप्रिय नेता के रूप में मानी जाती हैं, जिसके चलते 2017 यूपी विधानसभा चुनाव में पिंकी यादव दूसरी बार समाजवादी पार्टी से विधायक बनकर विधानसभा पहुंची। 2017 में जहां मोदी योगी की लहर थी, इस लहर में भी पिंकी यादव समाजवादी पार्टी से विधायक चुनी गई। तो रहे दोस्तों समाजवादी पार्टी की लोकप्रिय विधायक पिंकी यादव के बारे में। आप लोगों को पिंकी यादव का बायोग्राफी कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप लोग Siyasat ka Khel channel को सब्सक्राइब करें, बेल बटन जरूर दबाएं।